Bharat के बाद Isreal भी मालदीव को सबक सिखाने की तैयारी में है।
और इसी के साथ Isreal भी इस मसले में कूद पड़ा है।
दोनों आइडियोलॉजिकल फर्स्ट कजन्स है ना, मोदी भी और नेतन्याहू भी, वो स्टैंड ले सकते हैं इतना स्ट्रांग।
Bharat में Isreal के दूतावास ने ट्वीट कर कहा है कि इसके लिए वो वहां खारे पानी को मीठा बनाने का प्रोजेक्ट शुरू करेगा।
तो मैं सलाम पेश करता हूं ऐसे लोगों को।
दरअसल Isreal लक्षद्वीप को नए टूरिस्ट डेस्टिनेशन के तौर पर डेवलप करने को तैयार है।
एक बंदे ने ट्वीट की, वो ट्वीट आप मिनट्स में देखते हैं, बल्कि कई दफ़ा तो सेकंड्स में।
अगर ये मोदी जी के पाँव पड़ के भी माफ़ी मांगेंगे ना, अगर मोदी जी ने इन- इनको माफ़ किया तब भी तमाम इंडियंस इनको माफ़ करेंगे, नहीं तो ये अपनी खैर मना लें।
कि वो काफ़ी लोगों ने ट्वीट कर दी होती है, फिर उसके रीट्वीट्स बढ़ते चले जाते हैं, हज़ारों में चले जाते हैं और फिर वो ट्रेंड करना शुरू हो जाता है हैशटैग के साथ।
तो उसमें Maldives के उन लोगों की तरफ से, मिनिस्टर्स की तरफ से जो Isreal का बाकायदा नाम लेकर बात की गई थी, तो उसमें तो Isreal शामिल हो गया फिर,
क्योंकि उनको इज्जत अपनी पैसे से भी ज़्यादा प्यारी है।
Isreal ने जो बात की है ना, वो बहुत ही एक की पॉइंट है।
तो मेरे हिसाब से यही होता है कि आप जहाँ भी जाओ आपको लोग जो है ना सलाम करेंगे यार। अब वो जहाँ भी जाएंगे उनको यार कहेंगे यार ये इंडियन है यार, देखो यार इनकी पूरी कौम एक एक तरफ हो।
और वो ये है कि उन्होंने कहा कि लक्षद्वीप को हम इंटरनेशनल डेस्टिनेशन बनाने के लिए,
तो हमेशा मेरे हिसाब से आपकी ज़िंदगी का जो कीमती सरमाया है वो मेरे हिसाब से आपका ये इज्जत ही होती है पूरी ज़िंदगी और नेशनलिज्म।
क्योंकि Isreal के पास ये कैपेसिटी है कि वो वहां पर जो खारा पानी है उसको ड्रिंकिंग वाटर, पीने के काबिल बनाने के लिए वो सब ये प्रोवाइड कर सकता है इंडिया को।
इनको वो दिन नहीं आज जब 1988 में जब श्रीलंका ने इन पर अटैक किया था तो इंडियन एयरफोर्स ही वहाँ पर मौजूद थी मालदीव में, उनकी हेल्प की, उनको हर तरह की फैसिलिटी।
क्योंकि उनको इज्जत अपनी पैसे से भी ज़्यादा प्यारी है। तो हमेशा मेरे हिसाब से आपकी ज़िंदगी का जो कीमती सरमाया है वो मेरे हिसाब से आपका ये इज्जत ही होती है पूरी ज़िंदगी और नेशनलिज्म। तो मेरे हिसाब से यही होता है कि आप जहाँ भी जाओ आपको लोग जो है ना सलाम करेंगे यार। अब वो जहाँ भी जाएंगे उनको यार कहेंगे यार ये इंडियन है यार, देखो यार इनकी पूरी कौम एक एक तरफ होगी।
अगर ये मोदी जी के पाँव पड़ के भी माफ़ी मांगेंगे ना, अगर मोदी जी ने इन- इनको माफ़ किया तब भी तमाम इंडियंस इनको माफ़ करेंगे, नहीं तो ये अपनी खैर मना लें। इनको वो दिन नहीं आज जब 1988 में जब श्रीलंका ने इन पर अटैक किया था तो इंडियन एयरफोर्स ही वहाँ पर मौजूद थी मालदीव में, उनकी हेल्प की, उनको हर तरह की फैसिलिटी दी और आज भी एयरफोर्स ही मालदीव में मौजूद है, उनके लिए हर काम कर रही है। उनके तो लोगों की तादाद ही इतनी नहीं है, इंडियंस ही वहाँ पर सारा सिस्टम को हैंडल किए हुए हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर उन्होंने सब कुछ बनाया और वो इंडिया को टक्कर दे रहे हैं। इंडिया को जिसने भी टक्कर दिया वो दोनों हाथों से रोया और खून के आंसू रोया।
और इसी के साथ Isreal भी इस मसले में कूद पड़ा है। उसने क्या कहा है, क्या लक्षद्वीप को अब एक इंटरनेशनल डेस्टिनेशन बनाया जाने लगा है? तो उसमें Maldives के उन लोगों की तरफ से, मिनिस्टर्स की तरफ से जो Isreal का बाकायदा नाम लेकर बात की गई थी, तो उसमें तो Isreal शामिल हो गया फिर। तो इस वजह से इस वक्त Isreal का इसके अंदर बोलना बहुत जरूरी था और वो बोला है।
और उसने उस जगह पर हिट किया, टारगेट किया इसराइल ने कि और कुछ नहीं कहा कि जी ये हमारा नाम क्यों इस्तेमाल कर लिया और हमारा पपिट क्यों कहा जा रहा है, हमारे तो डेकेड से पुराने ताल्लुकात है। देखिए वैसे तो ये कहना बनता इसलिए नहीं था कि ये थोड़ी बात है कि ये हमास और इसराइल के जंग के बीच जो Bharat है उसके अभी ताल्लुकात हुए हों या उसने अभी सिर्फ इसी को सपोर्ट किया हो। इसराइल और इंडिया की जो दोस्ती है वो तो बड़ी पुरानी है, उन्होंने तो इसराइल को सपोर्ट करना ही करना है। उनके जो रिलेशंस हैं ये इसी तरीके से जैसे पाकिस्तान और चाइना की जो दोस्ती है, तो क्या चाइना के साथ किसी उसकी हो रही होगी जंग, तो जाहिर है कि पाकिस्तान कहेगा कि हम चाइना के साथ खड़े हैं। तो इस सिचुएशन में इसराइल ने ये सोचा कि भाई ये तो इनका बोलना बनता नहीं था जो इन्होंने कहा, ये क्या बात की। तो इसराइल अब बीच में आया और उसने वो जो हिट किया कि लक्षद्वीप को अब हम बनाएंगे इंटरनेशनल डेस्टिनेशन और टूरिस्ट स्पॉट। तो ये तो अब मैंने आपको बताया कि जो रोल प्ले किया इसराइल ने इस वक्त, और वो वहां पे आ गए और इस सिलसिले में बातचीत हो रही है कि जी वहां का पानी जो है उसको खारे को पीने के काबिल बनाया जाए और अब इसको जो है तो वो तो मुझे लग रहा है बहन, मैंने आपको पहले ही कहा था कि ये जो टूरिस्ट स्पॉट तो ये बनने लगा है बहुत बड़ा लक्षद्वीप, अब तो ऐसा नजर आ रहा है। बल्कि मैं तो समझती हूँ कि ये एक अपॉर्चुनिटी इंडिया को मिल गई है कि चलें इसी बहाने जो अब उसके ऊपर काम भी वो करेंगे, उसको बना देंगे। तो मालदीव्स के जो टूरिज्म है उसके ऊपर जो फर्क पड़ रहा है और पड़ने वाला है, उसके ऊपर वहां के लोग भी चीख उठे और वहां के फॉर्मर एमपीज और इसके अलावा मिनिस्टर्स और अथॉरिटीज ने ये कहा कि जो कुछ हुआ है वो गलत हुआ है। ये सब तो हम आपके सामने रखते रहे हैं, लेकिन अब वहां की डिफेंस मिनिस्टर, जो फॉर्मर डिफेंस मिनिस्टर हैं, वो भी बोल उठी हैं और उन्होंने ये कहा है कि इंडिया हमारे लिए एक जो रेस्क्यू मिशन है उसकी तरह है और हमेशा हर मौके पर इंडिया ने हमारी मदद की है। ये एक बहुत बड़ी बात है। देखिए ये कहना, इसकी वजह ये है कि उनका ये कहना था कि हमारे लिए आवर 9/11 कॉल, यानी देखिए जब कोई आ, किसी को बचाने के लिए पहुंचता है तो उससे पहले नंबर डायल किया जाता है नौ ग्यारह नाइन वन वन। तो उन्होंने कहा कि हमारे लिए जो है ये इंडिया इस तरीके से हैसियत रखता था कि हमने जब भी कोई हमें मुश्किल पड़ती थी तो इंडिया को कॉल किया जाता था, तो आवर 9/11 कॉल इंडिया। और ये एक्स मालदीव्स मिनिस्टर ने ये बात की है, डिफेंस मिनिस्टर ने, और उन्होंने कहा कि मालदीव्स एक छोटा कंट्री है और हमें सबके साथ ताल्लुकात बेहतर रखने चाहिए और ये जो कुछ हुआ है ये बहुत ज़्यादा गलत हुआ है। और इसके ऊपर फिर उनका ये कहना था कि जो मालदीव्स और इंडिया हैं वो like minded their quest for democracy and respect for human rights, इसकी उन्होंने बात की। और उन्होंने कहा कि ये बहुत ही शॉर्ट साइटेडनेस है on the part of the present government कि वो इस तरीके से उन्होंने सोचा या उनके लोगों ने ऐसा कहा और ये बात यहाँ तक बढ़ गई। तो देखिए अगर डिफेंस मिनिस्टर या फॉर्मर डिफेंस मिनिस्टर ऐसी बात करती हुई नजर आ रही हैं तो इससे ये पता चलता है कि वहां पर इसको कैसे देखा जा रहा है। तो इसको ऐसे देखा जा रहा है कि वहां के एक एमपीए का ये कहना है कि हम अपने प्रेसिडेंट पर जो है वो कॉन्फिडेंस नहीं रखते और ये बात इतनी ज़्यादा बड़ी है कि प्रेसिडेंट मुइज़्ज़ू के ख़िलाफ़ जो है नो कॉन्फिडेंस लाना चाहिए, हमें उनके ऊपर कॉन्फिडेंस नहीं। अब ज़ाहिर है कि ये वहाँ की अपोजिशन पार्टी कह रही है, लेकिन वहाँ के इस वक्त पॉलिटिक्स में ये कुछ चल रहा है मालदीव्स की कि उनकी जो अपोजिशन पार्टीज हैं वो ये कह रही हैं कि प्रेसिडेंट मुइज़्ज़ू को रिमूव किया जाए, उनके खिलाफ नो कॉन्फिडेंस वोट लाया जाए, क्योंकि ये जो कुछ हुआ है ये सही नहीं हुआ और हम समझते हैं कि इससे मालदीव्स की जो इकोनॉमी है उससे बहुत ज़्यादा उस पर फ़र्क पड़ेगा। तो ये तो मैंने आपको बात बताई है कि जो वहाँ की जो मिनिस्टर्स हैं, जो एमपीज़ हैं, जो फॉर्मर एमपीज़ हैं, जो फॉर्मर डिफेंस मिनिस्टर हैं, वो ये कहते हुए नज़र आ रहे हैं। और उन्होंने ग्लोबल कम्युनिटी की भी इसके अंदर बात की और उन्होंने कहा कि हम तो ये समझते हैं कि बड़े क्लोज फ्रेंड्स हैं दोनों कंट्रीज़ और इंटरनेशनल कमिटमेंट्स जो है वो हमारी है इंडिया के साथ, और ये सब काफ़ी लंबी चौड़ी गुफ्तगू जो है काफ़ी लोगों ने वहाँ पर की।